नमस्कार दोस्तों, Asardar Nuskhe के स्पेशल एपिसोड में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ तुलसी के से होने वाले फ़ायदे के बारे में। दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं, ज़्यादातर हिंदू परिवारों में तुलसी की पूजा की जाती है और इसे सुख और कल्याण के तौर पर देखा जाता है। लेकिन अगर पौराणिक महत्व से अलग हटकर जाने तो तुलसी जो है एक जानी मानी औषधि है जिसका इस्तेमाल कई बीमारियों में किया जाता है। दोस्तों सर्दी खांसी से लेकर कई बड़ी और भयंकर बीमारियों में भी यह एक कारगर औषधि साबित होती है। आयुर्वेद में तुलसी के पौधे के हर भाग को स्वास्थ्य के लिहाज से कारगर और फायदेमंद बताया गया है। तुलसी की जड़ और उसकी शाखाएं, पत्ती, बीज सभी का अलग-अलग अपना महत्व है। और आमतौर पर घरों में दो तरह की तुलसी देखने को मिलती है, एक जिसकी पत्तियों का रंग थोड़ा गहरा होता है और दूसरा जिसकी पत्तियों का रंग हल्का होता है। यौन रोगों की दवाइयाँ बनाने में तुलसी का खास तौर पर इस्तेमाल किया जाता है और तुलसी के बहुत सारे और भी फायदे होते हैं जिसका मैं जिक्र इस वीडियो में करने वाला हूं। और अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सर्दी में। दोस्तों अगर आपको सर्दी या फिर हल्का बुखार है तो मिश्री, काली मिर्च और तुलसी के पत्ते को पानी में अच्छी तरह से पकाकर उसका काढ़ा बनाकर अगर पीते हैं तो इससे आपको बहुत हद तक फ़ायदा मिलने वाला है। साथ ही आप चाहें तो इसकी गोलियां बनाकर भी खा सकते हैं। दोस्तों इसके बाद बात करते हैं दस्त होने पर। दोस्तों अगर आप दस्त से परेशान हैं तो तुलसी के पत्ते को जीरे के साथ मिलाकर पीस लें और इसके बाद उसे दिन में तीन से चार बार चाटते हैं तो इससे आपके जो दस्त की समस्या है वो काफ़ी हद तक रुक जाएगी, उसमें काफ़ी हद तक फ़ायदा होगा। दोस्तों इसके बाद बात करते हैं सांस की दुर्गंध की। दोस्तों ऐसा बहुत बार होता है कि जब कोई हमारे सामने बात करता है तो उसकी सांसों से दुर्गंध आता है। दोस्तों सांस की दुर्गंध को दूर करने में तुलसी काफ़ी हद तक फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों तुलसी के पत्ते का इस्तेमाल भी हम काफ़ी हद तक करते हैं, जिससे कि यह हमारे बॉडी के लिए, हमारे सांसों की समस्या के लिए काफ़ी हद तक फ़ायदेमंद होता है और नेचुरल होने की वजह से इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होता है। अगर आपके मुंह से बदबू आ रही है तो ऐसे में आप तुलसी के कुछ पत्ते चबा लें और ऐसा करने से आपके जो मुख की दुर्गंध है वो चली जाएगी। दोस्तों इसके बाद बात करते हैं चेहरे के लिए। दोस्तों त्वचा संबंधी रोगों में खास करके यह तुलसी का पत्ता बहुत ही फायदेमंद है। इसके इस्तेमाल से कील मुहासे खत्म हो जाते हैं और आपके चेहरे पर झुर्रियाँ और चेहरा जो होता है वो स्मूथ और साफ हो जाता है। दोस्तों इसके बाद बात करते हैं चोट लगने पर। दोस्तों अगर आपको कहीं चोट लग गई है तो तुलसी के पत्ते से आपको भी फ़ायदा हो सकता है। दोस्तों तुलसी के पत्ते को फिटकरी में मिलाकर लगाने से आपके घाव जो है वो जल्दी ठीक हो जाता है। तुलसी में एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो घाव को पकने नहीं देते हैं। इसके अलावा तुलसी के पत्ते को तेल में मिलाकर लगाने से भी आपके घाव की जो जलन है वो काफ़ी हद तक ठीक हो जाती है। दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं कैंसर की। दोस्तों, कई शोधों में ऐसा पता चला है कि तुलसी के बीज को कैंसर के इलाज में भी काफ़ी हद तक कारगर बताया गया है। हालांकि अभी तक इसकी पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन एक इलाज के तौर पर, एक आयुर्वेद के तौर पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या पता इसका फ़ायदा आपको मिल जाए। दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं अनियमित पीरियड की समस्या से। दोस्तों, अक्सर महिलाओं में पीरियड में अनियमितता की समस्या आती रहती है। ऐसे में तुलसी के बीज का इस्तेमाल करना आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। दोस्तों, मासिक चक्र की अनियमितता को दूर करने के लिए तुलसी के पत्तों का नियमित अगर सेवन किया जाए तो इससे आपको बहुत हद तक फ़ायदे मिलने वाले हैं। दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं यौन रोगों की समस्या के लिए। दोस्तों, पुरुषों में शारीरिक कमजोरी होने पर तुलसी के बीज का इस्तेमाल करना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही यौन दुर्बलता और नपुंसकता में भी यह बीज का नियमित इस्तेमाल आपसे काफ़ी हद तक आपको फ़ायदा दे सकता है। तो दोस्तों, ये था टिप्स, ये था बेहतरीन टिप्स जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने दिनचर्या में, अपने डेली रूटीन, डेली लाइफ में, जिसका आपको फ़ायदा मिल सकता है। और अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा तो जो भी हमारा वीडियो होगा, जो भी हमारा अपडेट होगा, वो आपके ईमेल बॉक्स में डायरेक्ट मिल जाएगा। तो thank you very much for watching this.